ठीक है, ये आपकी घाघरा नदी आगे चलेंगे तो ये कई शाखाओं में बटी हुई है, है ना। एक आपको देख रहे हैं करनाली है, तिला है और बहेरी है, ठीक है, करनाली, तिला, बहेरी, ठीक है, ये आपके तिब्बत क्षेत्र में है, करनाली, तिला और बहेरी। और करनाली आपका यही से नाम है। तिब्बत पठार में स्थित मापचा चुंगो हिमानी से, कौन सी हिमानी से? मापचा चुंगो, ठीक है, मापचा चुंगो हिमानी से आपका उद्गम होता है। किसका उद्गम होता है? तो घाघरा का, यानी करनाली नदी का होता है, ठीक है, घाघरा यानी करनाली नदी का उद्गम जो है मापचा चुंगो हिमानी से होता है, ठीक है। पर्वतीय क्षेत्र में इसे करनाली के नाम से जाना जाता है, यानी कि ये पर्वतीय क्षेत्र में जब तक रहती है तब तक इसी नाम से जानी जाती है, यानी कि करनाली, ठीक है। और जैसे ही मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है, आपके यूपी क्षेत्र में प्रवेश करती है, मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो घाघरा के नाम से जानी जाती है। अयोध्या के पास ये आपकी सरजू नदी मिलती है, ये आपकी सरजू शारदा है, ये आपकी जो है आ, <clears throat> सरजू नदी, ये ठीक है, सरजू नदी, सरजू नदी जो है ये आपका जो कि फैजाबाद आज की डेट में, आ, कल की डेट में पीछे फैजाबाद था और अयोध्या भी वहां पे है, तो अयोध्या के पास जो है आपकी सरजू नदी में मिलती है, अयोध्या के पास सरजू नदी में मिलती है। देवरिया बरहज के पास राप्ती नदी में मिल जाती है। इसी को आप घाघरा को लेकर आप चलिए, ठीक है, तो ये आप आ गए देवरिया, और देवरिया बरहज, देवरिया बरहज के पास जो आप यहाँ पे राप्ती नदी ये देख रहे होंगे, राप्ती और बूढ़ी राप्ती ये आप देख रहे हैं, तो गोरखपुर जिसके तट पे बसा हुआ है, देवरिया क्षेत्र का ये क्षेत्र आपका होगा बरहज, ठीक है, बरहज, देवरिया बरहज क्षेत्र होगा, वहां आकर के आपकी राप्ती नदी में मिल जाती है, ठीक है, देवरिया बरहज क्षेत्र में जो है आपका ये राप्ती नदी में मिल जाती है। बात क्लियर हो गई होगी, है ना। छपरा के पास बिहार में चले चलिए, बिहार छपरा, ठीक है, बिहार छपरा आगे आएंगे तो बिहार छपरा के पास इधर से गंगा नदी आ रही है और गंगा नदी में ये संगम बना ले रही है, ठीक है, गंगा नदी में संगम बना ले रही है। यही बात करते हैं सरयू नदी का। सरयू नदी हिमालयी क्षेत्र से तो उद्गम होता है और अयोध्या में आकर के आपकी घाघरा में मिल जा रही है, इसकी चर्चा हम लोगों ने कर ही ली है।